देश में कोरोना वाइरस के चलते लॉकडाउन का चौथा चरण शुरू हो चुका है। इसके तहट केंदर की ओर से दिशानिदेश जारी किये गए हैं। और राज्यों को इस बार कई अधिकार भी दिये गए हैं। ऐसे में अब विभिन राज्य अपने अपने यहां कई तरह की राहते भी दे रहे हैं। आईए एक नज़र डालते हैं कि किस राज्य में क्या क्या राहते दी जा रही हैं। दिल्ली में मेट्रो नहीं चलेगी। बस सेवा शुरू होगी। स्कूल, कॉलेज, होटल, सिनेमा, घर बंद रहेंगे। बीस यात्रियों के साथ डी टी सी की बसे चलेंगी। बस में यात्रियों के चड़ने से पहले उनकी स्क्रीनिंग होगी। 65 साल से जादा के बुज़र्ग 10 साल के बच्चे के बाहर निकलने पर रोक होगी। नहीं होंगे। रिक्षा, यी रिक्षा चलेंगे। केवल एक सवारी बैठेगी। कार पुलिंग की इजाज़त नहीं। ग्रामीन सेवा आदी जैसे सारवजिनिक वाहन भी चलेंगे। लेकिन सिर्फ दो सवारियां बैठेंगी। हर बार नई सवारी बैठने से पहले ड्राइवर को यात्री के बैठने की जगा को सैनिटाइस करना होगा। सभी बाजार और इवन के आधार पर खोले जाएंगे। स्टैंड अलोन दुकाने रोज खुलेंगी लेकिन समाजिक दूरी का ध्यान रखना होगा। शादी के लिए 50 महमानों की अनुमती। अंतिम संसकार में 20 लोगों के रहने की अनुमती। बॉर्डर पर हर तरह के मेडिकल स्टाफ को बिना रोक टोक के आने जाने दिया जाएगा। मास्क पहन कर निकलना अनिवार हर जगा समाजिक दूरी का पालन करना होगा। पश्चिम बंगाल ममता बनरजी की सरकार ने लोगडाउन को 31 मही तक बढ़ा दिया है। पश्चिम बंगाल में नाइट कर्फ्यू लागू नहीं होगा। रहडी, पट्री वालों, सैलून और पारलर को 27 मही से खुलने की अनुमती। केवल कंटेंडमेंट जोन से बाहर के इलाकों में होगी अनुमती। राज्य में अंतर जिला परिवाहन के लिए बस सेवा की शुरुआ। केरल में सर्वजिनिक परिवाहन को अनुमती, यात्रियों की संख्या को सीमित रखने के लिए बढ़ाय जाएगा किराया। परिवाहन सेवा केवल जिले के अंदर आवागमन के लिए उपलब्द होगी। होट स्पोर्ट शेत्रों में ये सेवा उपलब्द नहीं होगी। पुंडुचेरी में भी लॉकडाउन को 31 मई तक बढ़ाय गया है। पुंडुचेरी में 19 मई से शराब के ठेके खुलेंगे। सुबा साथ से शाम साथ बजे तक खुलेंगे ठेके। राज्जी के अंदर बस सेवा को भी शुरू किया जाएगा। सभी दुकानों के खुलने के समय में बदलाओ। दुकाने सुबा 6 बजे से शाम 7 बजे तक खुल सकेंगी शराब और पेट्रोल डीजल पर जल्द COVID-19 टेक्स लगाय जा सकता है वीडियो डेस्क अमरुजाला.डाट कॉम झालाट में एक खुल बस्त टार जै